बॉलीवुड अभिनेता रणवीर सिंह अपनी आने वाली फिल्म में रैपर का किरदार निभाते नजर आ सकते हैं। रणवीर सिंह और फिल्मकार जोया के बीच काफी अच्छे संबंध हैं। उन्होंने फिल्म दिल धड़कने दो में साथ काम किया था। इसके बाद से रणवीर हमेशा जोया की फिल्म में काम करने को लेकर उत्सुक नजर आते हैं। बताया जाता है कि जोया की अगली फिल्म गली बॉयज में रणवीर एक रैपर का किरदार निभाते नजर आएंगे। चर्चा है कि जोया की अगली फिल्म में रणवीर झुग्गी झोपड़ी से रैपर तक का सफर तय करने वाले लड़के के किरदार में नजर आएंगे। ये ऐसा रैपर है जो अपने गानों के जरिए सामाजिक मुद्दों को उठाता है। इनमें दलितों के साथ होने वाली उत्पीड़न, झुग्गी झोपड़ी में रहने वाले लोगों की स्थिति, आर्थिक असमानता के साथ साथ समलैंगिकता के मुद्दे भी शामिल हैं। We have some of the gorgeous women in our industry, but we all know how short their shelf life is. Within a certain period of time, they have to climb to the top because there is no dearth of talent who can easily replace them. And guess that has become extremely obvious now. Why we say so? Three top-rung actresses of Bollywood today don't have any new film to look forward to, while young actresses are flooded with scripts. They are in so much demand that they are juggling projects. It's pretty clear that these actresses are making the most of this opportunity when roles for them are getting written. We don't know if it's time to hit the panic button for Priyanka and Deepika, but it is definitely something to mull over because time. हाल ही में कांस फिल्म फेस्टिवल के रेड कार्पेट की कुछ फोटोज सामने आई हैं, जिनमें ऐश्वर्या राय बच्चन का पेट उभरा हुआ दिख रहा है। इसे ऐश का बेबी बम्प माना जा रहा है। दरअसल शुक्रवार को ऐश्वर्या कांस फिल्म फेस्टिवल के रेड कार्पेट पर लगातार पंद्रहवीं बार नजर आई। उन्होंने कुवैती डिजाइनर अली यूनुस का गोल्डन कलर का फुल लेंथ केप गाउन पहना था। इस ड्रेस में ऐश बेहद खूबसूरत लग रही थी, लेकिन इसी ड्रेस की वजह से अफवाहों का दौर शुरू हो गया है। अब हर कोई यही जानना चाहता है कि क्या ऐश्वर्या वाकई दूसरी बार मां बनने वाली हैं। Salman Khan साल के आखिर तक शादी करने जा रहे हैं। खबरों के मुताबिक सलमान पर लूलिया से शादी करने के लिए लंबे वक्त से उनकी मां सलमा प्रेशर बना रही हैं। यही वजह है कि सलमान ने हामी भर दी है। ये शादी उनके बर्थडे यानी 27 दिसंबर को हो सकती है। पिछले दिनों लूलिया वंतूर सलमान और उनकी मां के साथ कई मौकों पर देखी गई थी। मीडिया में आई रिपोर्ट्स के मुताबिक 27 दिसंबर यानी उनके 51st birthday पर सलमान लूलिया से शादी कर लेंगे। बता दें कि सलमान के बर्थडे पर हर साल खान फैमिली के सभी मेंबर्स घर पर होते हैं। उम्मीद है इस साल इसी दिन वो सलमान के बर्थडे और उनकी शादी का जश्न एक साथ मनाएंगे।
बॉलीवुड अभिनेत्री श्रद्धा कपूर और Aditya Roy कपूर की आने वाली फ़िल्म Ok Jaanu की रिलीज़ डेट का खुलासा हो गया है। ये फ़िल्म शाद अली के निर्देशन में बन रही है। Ok Jaanu अगले साल 13 जनवरी को रिलीज़ होगी। आदित्य और श्रद्धा की फ़िल्म Ok Jaanu तमिल की हिट फ़िल्म ओके कनमनी का रीमेक है। Film OK Jaanu live in relationships पर आधारित है। बता दें कि करण जौहर ने ट्विटर पर यह खबर शेयर की। गौरतलब है कि आशिकी टू में इस रोमांटिक जोड़ी ने दर्शकों का दिल जीता था। आदित्य ने सिंगर राहुल जयकर तो श्रद्धा ने भोली भाली लड़की आरोही का किरदार निभाया था। अभी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी चैनल को सब्सक्राइब करें। इसी तरह की चटपटी न्यूज़ देखने के लिए फिर मिलेंगे मसालेदार खबरों के साथ। Bye bye.